हेलो दोस्तों आप से भी को जैमसी की स्वागत की रहता है कोड़ने दमधार वीडियो में मेरी प्रिजिनों इस वीडियो को आख खोल कर फुरा लाश्ट जचक देख लेना आपके मसीही जीवन में लाइट में चेंजिंग आज जाएगी इसु मसी ने कहा है एक बार मरना और फिर उसके कामों के अनुसार उसका न्याय करना बहुत ही जरूरी है ओ आत्मा मरने के बाद या तो धनवान की साड़ चली जाएगी या तो अमराहम की साड़ चली जाएगी समय कम है दिन बुरे हैं अपने प्राडों को बचाओ मेरे प्रजुनू यूकि बहुत सारे आईस्ते मसी भाई बहन हैं जो अन्त के दिनों में मस्ती में डूबे हुए हैं पाप कर रहे हैं गल प्रेंड बॉय प्रेंड बनाने के चकर में पड़े हुए हैं हमें आज जिस बॉड़ी पे शरीर पे घमंड है एक दिन वही बॉड़ी वही आत्मा एक दिन मरने के बाद धनवान की साइड या तो अमराम की साइड चली जाएगी और एक दिन फिर से पर्भू सभो का पुनर्थान करेगा उन सभो को मुर्दा जीवित करेगा और मुर्दा में मांस डाल कर परमेश्वर फिर उसको न्याय किया जाएगा उसका न्याय परमेश्वर करेगा सोथि सिंहासन के सामने हमें जरा भी डर नहीं लग रहा है उस सरुसक्तिमान परमेश्वर से वो अलपामेगा दोरान थमेरे प्रेजनो उसके कहर से पृत्वी कापती है उसके क्रोथ को उसके उलड़ को जात जात के लोग नहीं से सकते हैं एसु मस्यी ने कहा है एक बार मरना और फिर उसके कामों के नुसार उसका निया करना बहुत ही जरूरी है आज बहुत सारे लोग होंगे जो अपने देवताओं को पुझस्ते पुझस्ते मर गए होंगे और कुछ ऐसे होंगे जो बिना उधारी के मर गए होंगे जो एसमस्ती को नहीं जानती होंगे मगर एक दिन आएसा समय आएगा कि प्रभू जो अपने दूतों के साथ आएगा तो एक दिन सब का प्रभू पुनुर्थान करेगा सब को जिलाएगा और मरे होंगा जो एक दिन आएगा और इसका उससी न्याय करने के अधार पर पर्रभू जो नर्ग में फैक देगा जहां की आग नहीं बुझती है जहां के कीड़े नहीं मरते हैं एसमसी ने अपने वचन में साथ साथ कहा है आग नहीं बुझेगी और कीड़े कभी नहीं मरेंगे आग नहीं बुझेने का और कीड़े कभी नहीं मरने का मेरे प्रियजुन आप गहराई से सोच कर देखो इस बात को जब आग नहीं बुझेगी और कीड़े नहीं मरेंगे तो क्या हाल होगा उस व्यक्त का मेरी प्रिजिनों जो व्यक्त नर्क में जाएगा उस समय एसु मसी ने कहा है उस दिन और उस घड़ी के विसे में कोई नहीं जानता है मेरी प्रिजिनों एसु मसी ने कहा है परिमेशुर ने कहा है समय रहते हुए अगर अभी भी आप यह सू के पास लोटकर नहीं आए तो समझ लेना आपका बहुत पुला हाल होगा थोड़ी सी मज़ा और अनंतकाल की सजादी जाएगी बहुत तरबाएगा परमेस और हमेशा हमेशा के लिए उसको नर्क में डाला जाएगा याद रखना परमेशाоп नभाण के पर्बाद रहे हो विचार में गलत कामों में यहीं आप आफ एक दिन अनंतकाल की याग में लेकर चली जाएगी यहीं मस्ती नर्क में लेकर चली जाएगी अगर एक बार बार उसने के लिए नाको कभी पास लतौले साओं इस तो बढ़ा माफ कर देगा परमेसर को माफ कर देगा समय रहते हों अपने पापों से मन भीरा लो समय रहते हों इसमस्ती पर विश्वास कर लो इसलिए अपने आपको जाचो परखो कि आपके अंदर इसमस्ती है या नहीं है अभी आप पापों में और गिनेने घिनोनों कामों में लिपित अपने आपको परको कि विस्वास में हो की नहीं अपने आपको जाचो